Welcome my YouTube channel, आपका स्वागत है मेरे suhas ccc में। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं भारत का संविधान के बारे में शुरुआत से। हम आपको video part by part provide कराएँगे। तो आज हम पार्ट वन में भारत का संविधान के बारे में कुछ बेसिक जानकारी प्राप्त करेंगे। तो आप इस वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिए एंड तक। और यदि चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे फेसबुक पेज और instagram आईडी को फॉलो करना ना भूलें। चलिए अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो सबसे पहले आप जान लेते हैं, हमारा शुरुआत है भारत का, भारत का संविधान। भारत का संविधान सर्वोच्च संविधान में से एक है। ये भारत का ग्रंथ कह सकते हैं, हम भारत का ग्रंथ कह सकते हैं आप बिल्कुल से। चलिए हम करते हैं इसकी शुरुआत। तो सबसे पहले हम भारत का संविधान को पढ़ने से पहले आपको हम बता दें, इस क्या कहते हैं, पहला संस्करण 1971 में इसकी शुरुआत की गई थी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा इसकी उत्पत्ति हुई थी। यह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के ही द्वारा भारत का संविधान लिखा गया था। तो अब हम बात करते हैं कि इसमें क्या कहते हैं, आपको क्या-क्या पढ़ेंगे। जैसे कि आप सकते हैं, शुरुआत से हम बात करें तो इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना होगा। उसके लिए आपको ऐतिहासिक पूर्ण भूमिका, मतलब भारत में अंग्रेज कब आए थे, उन्होंने शासन कब किया था और शासन ब्रिटिश साम्राज्य कब स्थापित किया था, अंग्रेज भारत छोड़ो कब गए थे, इस भारत संविधान में आप पूर्णतः जानेंगे। और भीमराव अंबेडकर का क्या योगदान था भारत संविधान में, वो भी आप इसमें जानेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए हम सभी इन सभी को करते हैं एंड और हम सीधे अपने बात करें अध्याय एक की ऐतिहासिक पूर्ण भूमिका। सन 1947 में हमारा भारतवर्ष देश आज़ाद हुआ हो गया था। इस वर्ष भारत अपनी सदियों की दास्ता से मुक्त हुआ था, मतलब अंग्रेजों के शासन से वह मुक्त हुआ था। इस इतने बलिदानों के फलस्वरूप हमें भारत को एक संयोजित राज्य स्थापित करने के लिए बहुत से संघर्ष करने पड़े। आपको इस टॉपिक को हम छोटे बताएँ तो हमें भारत को एक सम्राट बनाने के लिए काफ़ी शासन करने पड़े, काफ़ी युद्ध लड़ना पड़ा और काफ़ी मुश्किलों को शामिल मुश्किलों से लड़ना पड़ा। तब हमारा देश जाकर 1947 को आज़ाद हुआ था। और जो शुरुआत हुई थी हमारे देश में कब शासन से, तो जैसे जैसे हमारा देश स्वतंत्र हुआ, आज़ाद हुआ था 1947 को, और स्वतंत्रता मिली थी 26 जनवरी 1950 को, जब भारत का संविधान लागू किया गया था। और इसी दिन से भारत का संविधान पूर्ण तरीका से लागू कर दिया गया था। उसके बाद भारत में अंग्रेज का आगमन हुआ था, वह हुआ था 1600 से सत्रह सौ पैंसठ में। उसके बाद ये कुछ स्टेप हैं जो कि हमारे देश में अंग्रेज कब आए थे, शासन कब किया था और कितने वर्ष तक शासन किया और हमारा देश आज़ाद कब हुआ था और संविधान कब लागू हुआ था। तो इन बातों को ध्यान देंगे। 1600 से सोलह सौ पैंसठ, सत्रह सौ पैंसठ से अठारह सौ अट्ठावन, अठारह सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ साठ से सत्रह सौ पैंसठ अंग्रेज भारत आगमन। मतलब भारत 1600 में आए थे और वे केवल व्यापार के उद्योग से आए थे, जिन्होंने यहाँ पर आकर ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की थी। वह यहाँ पर केवल व्यापार के माध्यम से आए थे, ये बात हम सभी जानते हैं। जैसा कि आपने जाना है कि वह ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापित की थी, मतलब यहाँ पर आप भारत आए थे अंग्रेज, भारत में अंग्रेज आए थे, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की थी और वह केवल व्यापार के माध्यम से आए थे। व्यापार के माध्यम से उन्होंने कई राजाओं से कर वसूल किया और यहाँ पर व्यापार किया, जिसे उन्हें लगा कि भारत में हम अपना राज स्थापित कर सकते हैं। उसके बाद उसके बाद यहाँ पर एक और लाइन देखिए, भारत में कंपनी का सर्वप्रथम व्यापारिक केंद्र सूरती था। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, मैंने इसे हेडलाइन भी कर रखा है। चलिए हम यहाँ तक करते हैं एंड। उसके बाद हम आपको पार्ट टू बताएंगे सत्रह सौ छब्बीस का राजलेख क्या कहता था और इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं। तो यहाँ तक आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। यदि आपसे इसमें कोई भी नॉलेजफुल लगी हो तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएं। आप चाहें तो हम इस पेज का और इस पेज का पीडीएफ या इस पेज का स्क्रीनशॉट हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो मिलते हैं आपको एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।